सत्रावी बिहार विधान सभा के सत्र का आगाज जहां विधायकों के सदन में प्रवेश करने से पहले सीडियों पर मत्था टेक ने जैसे खुबसूरत तस्वरों के साथ हुआ तो वही ओवेसी की पार्टी AIMIM विधायक के हिंदुस्तान न बोलने से हंगावा मच गया पार्टी विधायक शापत के दोरान भारत बोलने पर अड़े हुए थे उन्हें हिंदुस्तान बोलने पर आपत्ती थी AIMIM विधायकों के इस व्यवहार का विरोज्जदादर युनाइटेट की और से भी किया गया बॉलिवुड ड्रक्स कनेक्शन को लेकर जांच कर रही NCB के डारेक्टर समीरवान खड़े की टीम पर गोरेगाव इलाके में हमला किया गया यह चापेमारी गोरेगाव पुर्व के जैन मेडिकल के सामने एस वी रोड पर चल रही थी चापेमारी के दोरान NCB के अधिकारियों की एक टीम पर कुछ अग्यात लोगों ने कथी तोर पर हमला कर दिया मुंबई पुलिस प्रवक्ता चैतन्या ने बताया कि गोरेगाव पुलिस ने तीन लोगों के खिलाप मामला तर्च कर गिरक्तार कर लिया है कोट में पेशी के बाद तीनों आरोपियों को जेल कस्टडी में रखने का आदेश मिला है फिलहाल मामले की जान चल रही है भारतिय जंता पार्टी ने बिजली के बिलो में बढ़ोतरी और राज्यसरकार की वादा खिलाफी के विरोध में सोंवार को राज्यव्यापी आंदोलन किया जिसमें पार्टी के सभी प्रमुक पदाधीकारी सांसत, विधाय, साथी महापौर, जिलामभरिशद, ध्यक्ष, महापौर और सानिय पदाधीकारियों के साथ साथ आमनागरिकों ने भी हिस्सा लिया और बिजली के बिलो की प्रतिया जलाई ने चेतावनी दी है राज्यमास अचिव देभियानी परांडे ने नाशिक म्यांदोलन में भाग लिया बुद्वार शाम बेसा के आशिरवाद नगर के पास दो आरोपिय ने गोली चला कर सबजी विक्रेता 35 वर्षय उमेज धोबले की दिन्दहाडे हत्या कर दी इस मामले में 30 वर्षय शामिल शेख, शाकिर शेख, हसन, आशिरवाद नगर तथा 24 वर्षय सयद इमरान, सयद जमील को पुलीस ने गिरफतार किया था अब पुलीस इस हत्याकान के साथ ही शहर में बड़ी संख्या में पहुँच रहे अवैध हत्यारों के मामले में भी बारिकी से जांच कर रही है और आने वाले समय में इस मामले में और भी बड़े खुला से होने की जंभावना प्यक की जा रही है कोरोना वाइरस के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए महराश्च सरकार ने दिल्ली राजस्थान गुजरात और गोवा से यात्रा कर राज्च में पहुँचने वाले लोगों के लिए कोबिड-19 की RTP-CR की निगेटिव रिपोर्ट दिखाना ज़रूरी कर दिया है ऐसे में महराश्च में एंट्रित तभी मिलेगी जब इन राज्च के लोगों के बास निगेटिव रिपोर्ट रहेगी बतादे की महराश्च सरकार ने यह फैसला राज्चानी दिल्ली समेट इन राज्चों में कोरोना वाइरस के बढ़ते केसों को ध्यान रखते हुए लिया है सरकार की और से इस सम्मन में पूरी गाइडलाइन चारी की जाएगी रेल विने किसानों, फलुत पादकों और व्यापारियों को दो बार आपने से जोडने के लिए किसान रेल शुरू की लदान में 50% की रियायत के बावजुद इसे किसानों और व्यापारियों का उम्मीद के अनुरुप प्रतिसाद नहीं मिल रहा है इसकी वज़ा ट्रेन की टाइमिंग बताई जा रही है दक्षिनपूर्वा मध्या रेल नाकपूर मंडल के तहट इतवारी होते हुए छिंदवाडा हावडा किसान रेल की हस्तिती है किसानों की मांग है कि अधी ट्रेन हमारे लिए चलाई जा रही है तो इसकी टाइमिंग भी हमारी जरूरत के मताबिक हो ताकि हमारे सबजिया या फल सम्मंदी शहर में सही समय पर पहुचे और बिक सके महराश्र में एक तलाग से जुड़ा अनुक्षा मामला सामने आया है पत्नी ने आरोप लगाया है कि उसके पती ने फोन पर ही तलाग दे दिया मामला एहमन नगर जी लेका है खास बात यहाँ है कि महिला की शिकायत पर पुलिस ने युवक के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है दमपती की एक बेटी भी है आरोपी के खिलाफ मुस्लिम महिला अधिनियम 2019 के तहट मामला दर्च किया गया है जिसके अनुसार तातकालिक तीन तलाग पर प्रतिबंध है भारत में कोरोना के संक्रमन ने फिर अपने पैर फिलाना शुरू कर दिया है लेकिन अच्छी बात यहाँ है कि हम कोरोना वैक्सिन को लेकर काफिस सकारात मक्तरीके से आगे बढ़ रहे है कई वैक्सिन निर्माता कमपनियों का परिक्षन अंतिम चरण में है अगर सब कुछ ठीक रहा तो भारत में जनवरी अंतिया परवरी के शुरुवाती सप्ता में लोगों को वैक्सिन मिल सकती है इतना ही नहीं इसका फाइदा समाच के हर तपके के लोगों को हो इसके लिए भी सरकार योजना बना रही है प्रदार मंत्री ने हाल ही में कहा था कि हम वैक्सिन के भंडारन से लेकर वितरन तक की योजना पर काम कर रहे है रूस के डेनिल मेदवेदेव ने ATP फाइनस का खिताब अपने नाम कर लिया है उन्होंने अमरिका ओपन के विजेता उस्ट्रिया के डोमिनिक थीम को रहाया मेदवेदेव का यह अभी तक के अपने करियर में सबसे बड़ा खिताब है रूसी खिलाडी ने खेले गए मैच में थीम को दो घंटे 43 मिनिट में 4-6, 7-6, 6-4 से हरा दिया इसी के साथ सिर्जम के अंतवाली इस चैंपियंशिप में एक तीन तक रैंक वाले सबी खिलाडियों को मात देने वाले पहले खिलाडी बन गए है कोरोना वैक्सिन को लेकर आ रही अच्छी खबरों से सोने चांदी की कीमतों परलगातार दबाव देखने को मिल रहा है अगर नए साल तक वैक्सिंग लॉंच हो जाती है तो सोना की कीमते 45,000 रुपे तक लुड़क सकती है